नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई हर प्रकार की जानकारी हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। नव ग्रहों से संबंधित महत्वपूर्ण उपाय जानकारी भी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। रत्न शास्त्र से संबंधित जानकारी, किस ग्रह का रत्न हमें धारण करना चाहिए, किस रत्न को धारण कर कर हम किस प्रकार का लाभ ले सकते हैं, यह भी हम समय समय पर इस प्रकार की जानकारी के एपिसोड भी आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एक ऐसी जानकारी जो कि उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण है जो लोग सिर्फ और सिर्फ राहु ग्रह का नाम सुनकर तक घबरा जाते हैं, इसकी ओर देखना ही पसंद नहीं करते हैं बहुत से लोग, क्योंकि ज्योतिषी ही उनके मन में ऐसी धारणा, ऐसा विश्वास भर देते हैं कि भाई इन ग्रहों के रत्न ही नहीं तो पहनने हैं, इन ग्रहों की ओर देखना ही नहीं है। किंतु ये वो ग्रह है राहु केतु जो कि व्यक्ति को वो दे सकते हैं जो बाकी के बाकी सात ग्रह नहीं दे सकते, इनमें वो शक्ति है। तो आज हम आप लोगों को बताएँगे सिर्फ एक चीज को, व्यक्ति के एक लक्षण को देखते हुए आंख मूंद कर या मूंद करके आप आंख गोमेद रत्न धारण कर सकते हैं। पूर्व में भी हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं कि किन लक्षणों को देखते हुए आप आंख मूंद कर गोमेद रत्न धारण कर सकते हैं, लेकिन आज एक ऐसा, ऐसी चीज लेके आए हैं जिसमें कहते थे पहले के ज्योतिषी कि ऐसा है तो यार गोमेद रत्न धारण कर लेना चाहिए, फायदा देगा ऐसे व्यक्ति को, वो व्यक्ति के लक्ष्य चीजों को देखते हुए। तो वह चीज है क्या? तो वह चीज बताई गई है कि यदि जन्म के पश्चात व्यक्ति में किसी प्रकार की कोई अपंगता आ जाती है, किसी प्रकार की कोई क्षति पहुंच जाती है, मान के चलिए किसी का कोई पांव फ्रैक्चर आदि हो गया, पांव एक छोटा एक बड़ा हो गया, या हाथ में कोई अंगुली आदि में कोई कट बड़ा आदि आ गया, या चेहरे आदि में कोई ऐसा निशान लग गया, बड़ा निशान जो कि बार-बार दिखता हो, तो ऐसे ही यदि किसी के स्थिति हो, ऐसे निशान हो, या जन्म के पश्चात पहले अंग सही हो उसके बाद उसमें निशान बन गया हो, कोई ऐसा निशान जो कि अक्सर हर किसी की नज़र में आ जाता हो, जैसे अब व्यक्ति ल-, चलेगा लचक करके तो समझ में आ जाएगा, अंग कोई अंगुली आदि में कोई कट गई हो या कोई वो हो तो वो दिख जाएगी, चेहरे आदि पे कोई कान आदि कट गया हो या कहीं पर कोई निशान बड़ा लग गया हो चोट का, या सर पे कोई चोट का निशान लग गया हो कि जो कि दिखता हो, तो ऐसे यदि निशान आदि हो तो आंख मूंद कर गोमेद रत्न धारण कर लेना चाहिए। इसके अलावा भी बताया गया यदि व्यक्ति का शरीर भीषण काय हो, भीमकाय यानी कि भारी शरीर हो, जिसे देखकर आदमी घबरा जाए, अगर कभी कोई आदमी कल्पना करे कि इस व्यक्ति के साथ कभी कोई बात हो गई तो ये व्यक्ति तो हम पे भारी पड़ जाएगा, शरीर बिल्कुल डरावना ऐसा हो, भारी भरकम, तो भी गोमेद रत्न धारण कर लेना चाहिए।
इसके अलावा दूसरी एक महत्वपूर्ण बात, यदि किसी व्यक्ति का शरीर तो दुबला पतला है लेकिन सर बड़ा भारी है, या उस व्यक्ति का काफ़ी घनी मूछ है, दाढ़ी वाला है, घने बालों वाला है, अक्सर व्यक्ति रखता हो, या घने घुंघराले बाल बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो ऐसा व्यक्ति भी गोमेद रत्न धारण कर सकता है जो लंबे ऐसा रखता हो। और भी कई लक्षण हैं तो हम पूर्व में आप लोगों के लिए लेके आए, लेकिन यहाँ पर को बहुत से लोग कहते हैं कि जिन्हें हम सामान्यतः देखें तो यदि जन्म के पश्चात कोई किसी प्रकार की ऐसी स्थिति हो जाती हो या शरीर मतलब बिल्कुल भारी भरकम हो, बिल्कुल लगता हो कि बिल्कुल, तो गोमेद रत्न व्यक्ति को सूट करता है। इसके अलावा जैसे जन्म से भी विकलांगता होती है तो वहाँ पर को भी गोमेद रत्न धारण किया जा सकता है। वहाँ पर को भी बताते हैं कि भाई शनि का रत्न फायदा दे ना दे, राहु का रत्न गोमेद यहाँ पर को अवश्य ही फायदा देगा। अब किसी के बहुत से लोग कहते हैं वहाँ पर को यहाँ पर को जैसे शुक्र ग्रह के रत्न डायमंड आदि को भी धारण किया जाता है, किंतु राहु का रत्न भी यहाँ पर कुछ चमत्कारी फल देता है। यदि किसी व्यक्ति के बाल झड़ जाते हैं, जैसे आगे के नहीं होते, यहाँ पर से बालों बाल निकलने शुरू हो गए धीरे धीरे, पहले तो काफ़ी घने बाल होते हैं लेकिन किसी कारणवश निकल जाते हैं, तो यहाँ पर को जैसे लोग कहते हैं कि शुक्र का रत्न भी धारण करना चाहिए, डायमंड आदि, किंतु राहु का रत्न यहाँ पर को बहुत अच्छा फल दे जाता है। कब कोई किसी व्यक्ति के साथ ऐसा हो चेक कर सकते हैं। और बाकी तो हम यही कहेंगे कि भाई अपने आपके पास जन्म पत्रिका आदि हो तो उसको अवश्य दिखाना चाहिए, वहाँ पर से आपको एक सही कैरेट आदि आपको मिलता है जो कि लाइफ टाइम आपके साथ चलता है। और बाकी ये लक्षणों को देखते हुए भी आप गोमेद रत्न एक निर्धारित कैरेट दस बारह रत्ती के आसपास का धारण कर सकते हैं। बाकी गुरुजी से अवश्य ही जानकारी ले लें कि किस कितने रत्ती आदि का हमें धारण करना चाहिए। तो जानकारी काफ़ी महत्वपूर्ण थी, बहुत से लोगों को इस जानकारी का इंतजार था। तो जानकारी पसंद आए तो ज़रूर से आगे बढ़ाकर आप शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है कि Gayatri jyotish Kendra के साथ जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। नित नई जानकारी, बहुत अच्छी जानकारी आपको देखने को सुनने को मिलेगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।